नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताऊंगा प्याज पंजीनियम की बड़ी खबर। दोस्तों जो सरकार है, बहुत सारे किसान भाई कमेंट करके बोलते हैं कि भाई मैं अपना पंजीनियम कैसे कराऊं। तो दोस्तों मैं उन्हें बता दूं, भाई पंजीनियम शुरू हो चुका है लाभांतर योजना के तहत। अगर आप अपना प्याज बेचेंगे तो दोस्तों सरकार खरीद लेगी आपका प्याज लाभांतर योजना के तहत। इसी के साथ दोस्तों पंजीयन की जो नियम और शर्तें क्या है, मैं सारे कुछ जानकारी आपको इस वीडियो में बताऊंगा। दोस्तों आपसे अनुरोध है, अगर आप हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, जितने भी किसान भाई हैं, जिन लोगों ने प्याज की जो फसल की, अगर वो लाभान्तर योजना के तहत पंजीनियम में अपना प्याज बेचते हैं तो भी उनको इस योजना का फ़ायदा मिलेगा और उनका जो प्याज है वो अधिक दामों में बिचेगा। तो चलिए दोस्तों आज की क्या अपडेट है, आगे की अपडेट में मैं आपको बताऊँ। आप देख सकते हैं इस पर लिखा हुआ तीस मई तक पंजीनियम, एक जून से शुरू होगी खरीद। प्रशासन द्वारा योजना में किसानों के पंजीनियम तीस मई तक किए जाएंगे। इसके बाद एक जून से प्याज की खरीद शुरू हो जाएगी। आप देख सकते हैं दोस्तों एक जून से प्याज की खरीद शुरू हो जाएगी। इसी के साथ दोस्तों पंजीयन जितने हैं किसान भाइयों के, प्याज के किसान भाइयों के, वो तीस जून तक ही किए जाएंगे। उसके बाद दोस्तों इकतीस मई तक पंजीनियम भी दो एकड़ वाले किसानों का होगा। जिन किसानों के पास दो एकड़ ज़मीन है, ये पंजीयन केवल और केवल उन्हीं किसानों का होगा। इसके बाद दोस्तों आगे की अपडेट में दिया गया हुआ है, इन किसानों से प्रति एकड़ 250 क्विंटल मन से खरीद कर योजना का लाभ दिया जाएगा। इसी के साथ दोस्तों इसमें अपडेट है, लीजधारी या पट्टे वाले किसानों को इस योजना का लाभ नहीं दिया जाएगा। अगर दोस्तों आपके पास लीजधारी की ज़मीन है और पट्टे वाली ज़मीन है तो आपको इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा। वैसे आप इस लाभां लाभांतर योजना के तहत अपना प्याज बेच सकते हैं।